The Ranveer show clips में आपका स्वागत है, जहां आप झट झट से बहुत कुछ सीख सकते हो। मैंने सरप्रीत सिंह पाजी से बात करी थी तो बहुत कुछ सीखा उनसे, और कुछ कुछ पॉडकास्ट ऐसे होते हैं जो मेरे साथ रह जाते हैं, फिर मैं सोचता हूँ उनके बारे में। तो उन्होंने कहा कि जब हम टेन Sikh गुरुज के बारे में बात कर रहे हैं, एक कॉमनैलिटी थी जो एक जोत थी, यानी कि सारों के अंदर एक एक एनर्जी ट्रांसफ़र तो हुआ। तो उस जोत के बारे में मैं बहुत सोच रहा हूँ आजकल। तो ये भी सोच रहा हूँ कि मेरे बचपन से मैंने कहानियाँ तो सुनी हैं और तब भी इंस्पिरेशन फील होती थी, पर जब आप एज थर्टी तक पहुँच जाते हो, जब जहाँ मैं पहुँच, एक अलग नज़रिए से आप देखते हो इन चीज़ों को, क्योंकि एक अडल्ट पर्सपेक्टिव से समझ आ, समझ आती है चीज़ें। तो मुझे पता नहीं क्यों, पर मैं बहुत ज़्यादा सोचा हूँ Guru Gobind Singh Ji के बारे में, मुझे पता नहीं क्यों। तो जो भी मेरे एक्चुअल Sikh फ्रेंड्स हैं जो पंजाब में पले बड़े, फील कि उनका Guru Gobind Singh Ji को देखने का नज़रिया हल्के से अलग होगा,
लाइक
डीपर अंडरस्टैंडिंग, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग। उस पर्सपेक्टिव से पूछना चाहूँगा कि एक पहले तो मैं चाहता हूँ कि हर भारतीय को उनकी कहानी तो एटलीस्ट जाननी चाहिए, जो लोग अब तक जानते हैं पर नहीं भी जानते, इसलिए वो वाला पॉडकास्ट बना। पर एक ह्यूमन लेवल पर क्या जानना चाहिए, मतलब आपने, आप मुझे कुछ सिखाओ।
बहुत बड़ी त्याग की भावना है भाई। मतलब जब अपने और पराये में भेद खत्म हो जाए, वो बात है, वो है रब का गुण। जब सब अपने लगते हैं, जब आप किसी के लिए अपना शीश कुर्बान कर दें, वो है रब, रब का गुण। तो रब ही है वो। अपनी, अपनी पूरी फैमिली आप निशावर कर दें तो वो है रब का गुण। ये आम बंदे में है ये बात नहीं है, इसीलिए रब है वो। तो ये बहुत बहुत बड़ी बात है। मतलब ऑब्वियसली एस जी पी सी इस पे मतलब काम कर रहे हैं ऑलरेडी, मतलब वो उनको और जो वो काम करते हैं वो अथॉरिटी है, वो कह सकते हैं, चीज़ें बता सकते हैं लोगों को। मैं तो जैसे पूर्ण Sikh भी नहीं हूँ, तो मैं, मेरे को इसलिए लगता है कि यार मैं इस बात पे कम बात करूँ तो। लेकिन मतलब ये आ, आपने जो पॉडकास्ट किया बहुत अच्छा, मतलब बहुत लोगों को पता चलना चाहिए, हंड्रेड परसेंट पता चलना चाहिए। और मेरे को कई बार ऐसा भी लगता है कि हम होते कौन है, मतलब जो उस चीज़ को पता कराएं। वो ये इतनी बड़ी बात है, जब मर्जी है उसकी तो वो किसके अंदर कब लाइट हो जानी है वो उसने कर देनी। अगर भगवान चाहे तो ऐसे सबकी लाइट ना ऑन हो जाए। Guru Gobind Singh Ji की जो लाइफ है, उन्होंने पूरी की पूरी अपनी फैमिली कुर्बान कर दी। उनके, उनके फादर गुरु तेग बहादुर जी, वो उन्होंने अपना शीश तक दे दिया। और जो उनका शीश लेके आए थे भाई जैता जी, उनकी लाइफ भी बहुत कमाल की जर्नी, आप उनके बारे में भी ज़रूर पढ़ें भाई जैता जी।
खुद का पॉडकास्ट स्टार्ट करना है, पहले ये सीखो कि पॉडकास्ट स्टार्ट कैसे करते हैं। एक पॉडकास्ट के थ्रू आपको अपने सोशल मीडिया के लिए 20 short form videos, reels, shorts मिल सकते हैं। पर आपको आज क्या सीखना है कि पॉडकास्टिंग की शुरुआत कैसे करें। आपका भाई आपके लिए लेके आए एक course, definitely check out be by skill houses podcasting 101 course.
तो ये जो गुण है ये है सारे रब के गुण।
त्याग देना
बहुत बड़ी बात है पाजी, मतलब अपना आप कुर्बान कर देना ये बहुत बड़ी बात है, अपना परिवार कुर्बान कर देना ये बहुत बड़ी बात है। इसलिए वो हमारे गुरु हैं, इसलिए वो हमारे रब हैं।
ओके, आपने एक इंटरव्यू में कहा है कि आई थिंक ये आपकी ट्वेंटीज़ की बात कर रहे, तब आपने कुछ कहा कि जैसे आपका करियर स्टार्ट हुआ था, एक गाना निकला था और दो साल बाद उस गाने को लेकर कोई कंट्रोवर्सी हो गई थी, फिर लोगों ने फिर लोगों ने आपका नाम खराब करने की कोशिश करी।
हाँ हाँ हुई थी कंट्रोवर्सी। हाँ जी हाँ जी, चलो होता ही है ऐसा सबके साथ, मेरा गिला नहीं है किसी के साथ।
आपने तब उसके साथ डील कैसे किया?
तब तो मेरे को लग रहा था ऐसा क्यों हो रहा है, तो लेकिन ये प्रोसेस ऐसा ही है, यही तरीका है। और वो कोई ऐसा नहीं है कि वो आपको आपको हर्ट करना चाहते हैं या आपको ख़राब करना चाहते हैं या आपका करियर ख़राब करना चाहते हैं, नहीं, ये आपका टेस्ट हो रहा है, ये ऐसा होगा ही होगा। ये वो वो उनका उन, उनका कसूर नहीं है, ये उनको काम दिया गया है, सिर्फ आपका टेस्ट टेस्ट आपका हो रहा है कि आप किस जगह पे खड़े हो, आपका रिएक्शन वो मैटर करेगा।
कि आपकी रिएक्शन क्या होगी,
तब तक आपका रिएक्शन होगा तब जब तक आप समझोगे कि मैं कुछ हूँ। जब मैं कुछ नहीं हूँ तो जो कोई टेंशन नहीं।
हम्म।
कई बार तो पता चलता है अच्छा तू खेल खेल रहा है मेरे साथ <laughs> तो ये आपका टेस्ट है, उनका कसूर नहीं है। वो कोई भी हो सकते हैं, ए बी सी डी कोई भी हो सकते हैं वो। आप उनको एज ए पर्सन जज ना करें। किसी भी टाइम पे किसी की अभी ड्यूटी लग सकती है कि इस इसके रिएक्शन के लिए चलते रहिए बारी है, और आ, आपके थ्रू भी किसी का रिएक्शन लिया जा सकता है इस गेम में
हम्म। जो हुआ है पहले।
हाँ।
हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में काम करके क्या पता चला संसार के बारे में? मैं मानता हूँ कि अगर किसी को लाइफ में इतनी ज़्यादा शोहरत मिली है, उनकी सोल में कुछ तो स्पेशल होता है।
नहीं, मेरे को लगता है बहुत सारी ऐसी स्पेशल सोल्स हैं जिनके बारे में पता भी नहीं होता। आपके थ्रू बस कुछ काम हो रहा है जो होना है। अगर दुनिया को एंटरटेन होना है आपके थ्रू तो बस आप इतना ही हो रहा है। सारे स्पेशल हैं, निरपौ निर्वैर, और ना कोई नज़दीक है ना कोई दूर है, और सभी उसी के रूप हैं, हम सब उसी के रूप हैं, उसके बिना कुछ नहीं है। सारे स्पेशल हैं।
Guru Gobind Singh Ji की एक यही स्पेशलिटी थी, उन्होंने सबको सिंह बनाया, सारे स्पेशल हैं, एक साथ बैठ के सब खाना खाएंगे, कोई राजा नहीं, कोई रंक नहीं, सबको एक समान दर्जा होना चाहिए। हालांकि ये फॉलो नहीं होता है, लेकिन उनका तो यही था, मोटो तो यही था, सारे स्पेशल हैं, सारे स्पेशल सोल हैं। अगर किसी की ड्यूटी ग्लैमर में नहीं लगी हुई तो इसका मतलब ये नहीं कि वो स्पेशल नहीं है, ऐसा नहीं है।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।